आदाब वक्त इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आसेफ रशीद कुछ लोग जीवन की शुरुवात से ही अच्छे हालात में होने के बावजूद भी आगे नहीं बढ़ पाते लेकिन डॉक्टर शमीम बांडे एक ऐसा नाम जिन हुने असी और नभे के दशक से ही कटिन परस्तितियां देखी लेकिन इसके बावजूद भी आगे बढ़े और मजूदा समय में कई राश्ट्रिये और अंतराश्ट्रियस्तर की संस्थाओं से जुड़े हैं और विभिन समाजिक कारियों में भी लगे हुए हैं देश के साथ साथ विदेश में भी डॉक्टर शमीम बांडे ने खूब नाम कमाया जिवन के शुरूती दिन सीमा से सटे गाओं अडाई में गुजरे और अडाई गाओं से देश के विभिन हिस्सों तक और खासतोर से विदेश तक का ये सफर डॉक्टर शमीम बांडे के साथ कैसा रहा डॉक्टर शमीम बांडे ने वक्त इंडिया से खास मुलाकात के दौरान कई एहम बाते बताई और साथ ही उन समाजिक कारियों के बारे में बताया जिन में वो दिन और रात एक करके लगे हुए हैं इस मुलाकात में और क्या कुछ खास रहा आप भी देखिए अदाब दिन प्रति दिन हम आपकी मुलाकात कुछ ऐसी शक्सियात से करवाते हैं जो ना सिर्फ समाज के लिए कारे कर रहे हैं बलके उसके साथ साथ किसी भी फिल्ड में अपना नाम रोशन करके और खास तोर से युवा पीडी के लिए हर कदम पर उनका साथ देने के लिए तयार हैं और अगर कोई ऐसी शक्सियत सीमावर्ती छेतर से निकल कर आए शहर का रुख करे कठिन परिस्तितियों से निकल कर आए और बाद में एक बहतरीन मुकाम हासिल करे तो उसके क्या कहने आज हमारे साथ हैं सीमावर्ती जिलापुंच की अगर बात की जाए तहसील मं जहां का सीमावर्ती छेतर अडाई गाउं वहां से तालुक है इनका और किसी तारूफ के मोहताज नहीं है डॉक्टर शमीम बांडे साहब डॉक्टर शमीम बांडे साहब के बारे मैं आपको बता दूँ ये पुंच डिग्रे कॉलेज में इस वक्त प्रोफेसर के पद पर कारे रत हैं और जॉलोजी विभाग की अगर बात की जाए जम्मो कश्मीर में इनका डंका बज़ता है और ना सिर्फ देश में बलके विद साथ-साथ मैं आपको बताओ एको रेवलुशन एक संस्था है जो वातावर्ण की बेहतरी के लिए काम कर रही है उसके साथ भी जुड़े हैं कई अन्य ऐसे संस्थाएं हैं जिनके साथ ये जुड़े हुए हैं और आज हम इन ही की जुबान से इन तमाम कारियों के बारे मे जानना चाहेंगे किस तरह से ये एक दूर दराज ग्रामीन छेतर से उटके आए और समाज के साथ-साथ युवा पीड़ी के लिए काम किया और आज इस मुकाम पर पहुंचे हैं सबसे पहले शमीम साहब आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जोड़ने के लिए आप एक ऐ इसे इलाके से हैं जहां असी या नभे के दर्शक की बात की जाए मिल्टनसी भी रही गरीबी थी लेकिन उसके बावजू जब आपने ये ठान लिया कि मुझे आगे बढ़ना है ग्रामीन छेतर अडाई से लेकर शेहर तक का ये सफर कैसा रहा सबसे पहले ये जानना पहले तो मैं आपका शुक्रिया दा करता हूँ कि आपने मुझे यहां वक्त दिया अडाई एक बहुती पसमांदा इलाका था आप जानते हैं कि वहां पे ना रोड कनेक्टिविटी थी ना कोई अच्छा स्कूल था ना कोई हस्पिताल था ना इतनी पानी की या कोई और फ खवाब था कि अपने लिए नहीं बलके समाज के लिए कुछ करना है तो यह चीज़ लेके मैं वहां से निकला गाउं से निकला और अपनी स्कूलिंग को कांटिन्यू रखा और स्कूलिंग के साथ साथ में जो सोशल जितने भी एक्टिविटीज थी वहां पे एक्टिविल लेवल पे लोग जानते हैं और हम कोशिश करते हैं कि वहां की नाट अनली डाट पर्टिकलर एरिया बट होल डिस्टर्क या स्टेट की बात करें तो उसके लिए काम करने की कोशिश कर रहे हैं शबीम साहब अगर इस तमाम सफर की बात की जाए जाहिर हर किसी को कटनाईया होती हैं मुश्किले आती हैं आपको भी बहुत सारी मुश्किले इस पूरे लंबे सफर में आई होगी कोई ऐसा मोड आया जहां पर आपको यह लगा हो कि यार मुझे यह कुट कर देना चाहिए मैं आगे नहीं बढ़ पाऊंगा कोई ऐसी जगह कोई ऐसा समय लेकिन इसके बहुत हाटचिप देखी लेकर मैंने हिमत नहीं आ रही मैंने शोनी होनी है एक्सटरनली फिनोटिपी कली बिल्कुल भी इस चीज़ को शोनी किया कि नहीं मैं किस परशानी में हूँ या मैं कोई मुशकलात में हूँ मैंने उन तमाम मुशकलात का उन हर्डल्स का मकाबला क बगार किसी डर के, बगार किसी खोफ के, और मेहनत करता रहा, और मेहनत का फाल ये मिला कि एक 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 एसोसियेशन एक लोगों के साथ एक एक एसोसियेशन बनती रही और एक कारवा बनता गया, और फिर सब लोग मिलकी हम लोग काम करते रहे, और अला का करूं हुआ, फिर ए रे बच्चे ऐसे थे जो के-स करके आगे आई आए या करके आज लॉशनीर का इस करके तो आज बड़ी सट्सफेक्शन हो रही इस चेस की लेकिन इसमे कोई शक की बात नहीं के एक दोर रहा कि जब हाड्शिब देखी मिलिटन्सी थी मुझे आज भी याद है किस तरह से रात को मिलिटन्स से लोग डरते और छे बचे के बाद कोई रोशनी नहीं जला सकता था लेकन हम लोगों ने हम्मत नहीं हा रही हम गाओं के लोगों के साथ शाना बशाना खड़े रहे और अल्ला का करम हुआ कि वो तमाम प्रशानियां खत्म होई और आज अल्ला का करम है कि आज किसी मकाम पे हम लोग शमीम साहब बड़ी गर्व की बात है आप एवार्ड विनिंग प्रोफेसर हैं और विदेश में जाके आपने नाम कमाया है तो मैं जानना चाहूँगा वो कौन-कौन से दोरे हैं जो आपके लिखास हैं और कौन-कौन से ऐसे देश है जहां पे आप गए क्योंकि बहुत सारे लोगों को इस चीज़ की नालिज नहीं जानते जरूर हैं कि वो बाहर गए लेकिन पूरी जानकारी नहीं है वो भी जानना चाहूँगा और उसके साथ-साथ बहुत सारी समाजिक संस्ताएं हैं राश्ट्रिय स्तर पर या अंतराश्ट्रिय स्तर पर बहुत सारी संस्ताएं जिनसे आप जुड़े हैं उनके बारे में जरूर जानना चाहूंगा ये 2010 की बात है दिसंबर में मुझे एक अपरचुनिटी मिली UK जाने की लेकन अनफॉर्चुनिटली मेरे कुछ प्राब्लम की वज़ा से मुझे कलेरंस नहीं मिल पाया मुझे पासपोर्ट पे कोई अबजेक्शन लग गया जिसकी वज़ाद से मैं वो इन्टरिशनल कानफरस जहां पे मुझे की नोट स्पीकर पहली बार फस्ट टेम की नोट स्पीकर मुझे बुलाया जा रहा था कि इन्टरिशनल कानफरस में युनाइटि किंडम में लेकर मैं आनफर्चनेटली वहां नहीं जा सका मेरे फादर उस वकद जिन्दा थे और ऐसा इत्वाक हुआ कि 10 दिसंबर को मुझे युके जाना था तो 10 दिसंबर को ही मेरे फादर की डेथ होगी लेकर मेरा पहले ही आलरी प्रोग्राम कैंसल हो चुका था उसके बाद मैंने हमत नहीं हारी मैं काम करता रहा रिसर्च पेपर लिखता रहा और 2012 में मुझे अपरचनेटी मिली कि मैं सिरिलंका में किया एक इन्टरिशनल कानफरस में और उस इन्टरिशनल कानफरस में मुझे पहली बार आवार्ड मिला FISST का आवार्ड Fellowship of International Society of Science and Technology की तरफ से ये आवार्ड मिला ये इन्टरिशनल आवार्ड था जो के वहां के प्रेजिडन्ट ने मुझे दिया मुझे बहुत खुशी होई इस चीज़ के मेनत का रही है गोवा में मुझे बेस्ट साइटिस्ट आवार्ड मिला जावल जी में फिर मैं उसके बाद मैं बेंकाक में इन्टरिशनल कानफरस में गया जो के इको रेवल बायो ने नो फरंटियर्स ने की थी जहां पे मुझे फिर दोबारा वहां पे अवार्ड मिला best of nature award ये भी बहुत बड़ा वाड था इसके cash prize भी था और भी बहुत कुछ थे जो मुझे बड़ी खुशी होई इसकी जब मेरी presentation वहाँ पे लोगों ने देखी और मुझे सबसे ज़्यादा खुशी उस वकट होई कि मेरे सामने एक wise चांसलर थे गवाई यूनिरस्टी के उनकी आंकों में आंसू थे उनने कहा कि मैं पहली बार इतनी खुबसूरत एक powerpoint presentation देख रहा हूँ जिन हलात से आप निकल किया क्योंकि मैंने वो powerpoint presentation इस तरह से बनाई थी कि मैं वहाँ का हलात और वहाँ की condition भी उनको दिखाई किन हलात में हम लोग वहाँ पे रहते रहें और किस तरह से हमने मेंनत करके आज इस मुकाम पे पहुंचे है इसके इलावा बहुत सारे स्कूल्स भी हैं संस्ताओं के साथ आप जुड़े हैं आप गाउं में free schools चला रहे हैं competition of college गो केस और आईएस के जो चात्र हैं उनकी कड़ी परिक्षा होती है लेकिन उसे उनके लिए भी रास्ता आसान कर रहे हैं और भी बहुत सारे schools जिनके बारे मैं जानना चाहूँगा और ये सोच कहां से पैदा हुई रास्ते तो और भी बहुत सारे आपके पास थे आगे बढ़ने के लेकिन schools गाउं में या शेहर में खोलना ये कहां से आपकी व्यक्तिकत राय थी या फिर आपके मरहूम वालिज सहब ने आपको एक अपनी राय थी उनकी कहां इस तरह आगे चला जाए इससे पहले कि मैं स्कूल के बारे में बोलू हुँ मैंने उसके बाद मेरे को अपरचनिर्टी मिली मौराश्यस में इंटरनेशनल कानफर्स होई वहाँ पे मुझे की नोट स्पीकर बुलाया गया की नोट स्पीकर बहुत मुशकल होता है एक गिंटे का आपको लेक्चर देना और आपके सामने सारे साइटिस्ट बैठे होते है और कोईसी भी एक इशू पे आप लोग जब अपना रिसर्च वर्क रखते हो तो वो आपका बड़ा सालिड होना चाहिए उसके बाद देश में तो बहुत सारी ऐसे इंटरनेशनल कानफर्स होई जहां तो मैं आजकर लला के फजल करम से अजिकी नोट स्पीकर मुझे बलाया जाता है जहां तक आपने सवाल पुछा कि यह जो स्कूल का कंसेप्ट आपके माइन में कैसे हो है मुझे आज भी वो रात याद है आखरी रात मेरे वालदे मौतर्म की कि जब वो रात को मैं उनके साथ बैठा हुआ था तो उनने मुझे कहा कि जो अडाई गाउं है उसको छोडना नहीं है कभी आप जहां मर्जी पहुंच जाएं लेकर आपने उस गाउं में क्योंके वहीं पे हम लोग बड़े पले पढ़ाई वहीं से हम लोग ने की तो मैं जब उनकी वफात अचानक सड़न एक्सिडंट से हो गई तो मैंने जब गाउं में विजट किया तो मैंने वहां के लोगों से मश्वरा किया कि ऐसी क्या चीज शिरू की जाए जिससे के मैं अपने वालदे मौतर्म का वो खवाब जो अनूने देखा था कि अपने गाउं को नहीं चोड़ना तो उसको रखा जाए तो मेरे मन में आया है कि एजूकेशन ही सबसे बड़ी बात है तो मैंने फिर सर्वे करवाया वहां पे मैंने वहां देखा कि एक ऐसा एरिया था जहां पे स्कूल नहीं था जहां बहुत दूर था कोई रोड नहीं थी दो गणते कम से कम पेडल चलना हाज भी चलते हैं लोग चलना पड़ता है आम लोगों को वहاं पे तो वहां पे मिने जाके स्कूल खुला और आज अल्ला का करम है दो स्कूल हैं जो बिलकुल फ्री आफ कास्ट हम लोग वहां पे बच्चों को बढ़ाई दे रहे हैं और आज मुझे सबसे ज़्यादा सैटसफेक्शन ये होती है कि जब मैं वहां जाता हूं और हर साल एन्वल फंक्शन होता है डिश्ट्रिक अरिमिस्टेशन जाती है बाकी तमाम प्रामिनेट लोगों को बलाता हूं उन बच्चों के साथ इंटरेक्ट करवाता हूं कि जब मैं देखता हूं वो बच्चे इंग्लिश में बात करते हैं हलाके हमने खुद जब मैं वहां पर रहता था तो मैंने सिक्स्ट में एबी सी पड़ी लेकर आज मेरे नरसरी के बच्चे वो जो बच्चे जिनके माँ बाप किस मिल्टनसी के वाई से नहीं है या गरीब हैं जो एफर्ड नहीं कर सकते किसी अच्चे स्कूल में उनको हम वही क्वालिटी की एजूकेशन फ्री आफकास देने की कोशिश करें चलिए बहुत अच्चा कदम है आपकी तरफ से और इसके इलावा मैं हम यह भी जानते हैं कि आप को रेविलुशन एक संस्ता है जिसके हवा का में नमी और हवा पूरी तरह से जो माहूल था खराब हो चुका था बीमारियां लगातार फैल नहीं तो कौन से हमारे पास उपाए हैं मौजूदा समय में चाहे वो अपनी डिस्टिक्ट पुंच की बात हो या फिर राज-जमू कश्मीर में जहां यह जो माहूल में आलूदगी है इसको दूर किया जा सकता है अबी टेकनालोजी इतनी अड़़ांस होगी है पापूलिशन इतनी जएदा बढ़ गई है तो हर चीज़ की रिक्वाइर्मेंट बहुत ज़यदा होगी है और जब अप रिक्वाइर्मेंट होगी तो आप बहुत ज़यदा फटि किजिए जैसे हमारी स्टेट की बात है तो हमारे पास बहुत सारा एरिया ऐसा है बहरन एरिया है जहां पर आप प्लानटेशन कर सकते हैं और जब आप अच्छी प्लानटेशन करेंगे तो मुझे लगता है कि यह लेवल जो पॉलिशन का है यह कम हो जाएगा और फिर प्लैन तरिके से हम लोगों को आर्टो मोबैल्स का यूज करना है और फटिलाइजर्स का यूज करना है जब आप इन सब चीजों को प्लैनिंग से करोगे तो मुझे लगता है कि इसके लेवल में कमी आएगी और आज हमें ये इसका उतना पता नहीं चल रहा है ये बहुत जबर्दस कैंसर हमारे महुल में हमारे आटमास्फिर में आ रहा है जो के आने वाले वक्त में बहुत सीरियस अफेक्ट इसके हमें दिखेंगे तो हम लोगों को सब को इसके लिए एक अवेरनेस की ज़रूरता है देखिए मैं बड़ी बार ये कहता रहता हूं मैंने डिस्ट्रिक अड पॉलुशन हो रहा है उसको कम इस्तमाल करो और बायो कन कुछ ऐसे चीज़ें यूज करनी है जिसका अफेक्ट नहीं है नेगिटिव एफेक्ट नहीं है तो उनको इस्तमाल करके समाज से और महुल से एटमास्फिर जो है उसको साफ किया जा सकता है पुंच की बात की जाया अगर पीर पंजाल रेंज की बात करें वहाँ ज्यादा जो आजकल एक बिमारी है वो ड्रग्स की है और तसकरों की भी कमी नहीं है लगातार जिलब प्रिशासन और पुलीस की बात की जाया है वो भी कमर बस्ता है इस चीज़ के लिए और एक साथ जुट होके और उन पे लगाम लगाने के कोशिश कर रहे हैं लेकिन अपने लेवल पे आपने भी एक मुहिम छेड़ी है इन तसकरों से भी बचा जाए ताकि यूवा पीडी जो है उसको बचाया जाए वो क्या है उसके बारे में जरूर बताएं पिछले दो साल से हमने मैं मैंने खुद देखा नोजवान बच्चे पढ़ने जाते थे और बाद में उनकी लाशें वापस आइंगी बहुत दुख हुआ और जब मैंने अपने तमाम नोजवान यूद से बात की किस तरह से कोई ऐसा एक्शन लिया जाए कि जिससे के यूद को अवेर किया जाए कि व इसके बेनर के तले और आज अल्ला का करम है कि शींदरा में में गया तो वहां से मैंने एक आदमी ऐसा है जिसने के आलनके वो ड्रग नहीं मैं उसको बड़ाएं सिगर्ट लेता था तो उसने ऐलान किया सब के सामने कि मैं छोड़ दूँगा छोड़ दिया एक सुरून परिया में जाके वहां सर्वे कर रहे हैं और सर्वे के साथ साथ में लोगों को बताने की कोश्च कर रहे हैं कि इसके क्या नैएगीटी ऑफक्त हैं तो आने वraction मैं मुझे लगता है कि इसका असर होगा इस में की बात नहीं है कि पूलीस बोछट अच्छा काम रही है जितन प्राबलम से हम लोग उन बच्चों को निकाल सकते हैं जो के बड़ा स्लो पाइजन है आइस्ता हमारी इस नसल को आप देखा पंजाब में देखे पंजाब में जब ये फैल गई तो वो लंबे लंबे वो हल्दी हल्दी जो आप वहां पे लोग देखते थे आज आपको वो टिपिकली और जीनो टिपिकली दोनु तरह से ये ड्रग ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया तो हम चाहते हैं कि हमारी ये रियास्त वैसी रियास्त ना बने और अल्ला के फजल करम से मुझे अमीद है कि नोजवान बच्चे जिस तरह हमारा साथ दे रहे हम इस वब आसपास के गाउं हैं उससे दूर दराज शेत रहे हैं सीमा पर गोली बारी लगातार हो रही है उससे प्रभावित हो रहे हैं काफी उन बच्चों को बाहर लाने के लिए या उनके लिए मुफ्च शिक्षा के लिए आपको एक गदम उठाएंगे आने वाले समय में मैं उरान का इंचार्ज भी हूँ पिछले काफी देर से मैंने काफी बच्चे ऐसे बेजे हैं जो दिल्ली में इससे वकर ट्रेनिंग कर रहे हैं और वो जाब भी उनको मिल रही है इसके लावा हमने कोशिश किया है कि सेल्फ इंप्लाइमेंट जनरेट की जाए क्योंकि नालज चाहिए जैसे सरीकल्च डिपार्टमेंट में मैं काफी देर से काम कर रहा हूँ बहुत सारे पेपर और बहुत सारी बुक्स भी लिखी हैं और प्रक्टिकली काम कर रहे हैं तो मैंजे अमीद है कि यूथ उधर भी अट्रेक्ट हो रहा है और उसके साथ में हमने सू कि लफुल नालज होने चाहिए तो हम फोकस कर रहे हैं कि हमारी नौजवान नसल उस तरफ अपनी तवज्जव जादा दे कमपीटिशन की तरफ आए और आने वाले वक्त में एक अच्छा मकाम असल करें आखर मैं चाहूंगा जिस जिला से आप बिलॉंग करते हैं वहां प कई बार हमें मिसाल देखने को मिल चुकी है आखर मैं एक मैसिजज चाहूंगा उन तमाम युवाओं के लिए खास तौर से बच्चीओं के लिए जिनको घर के हालात बाहर यह आने देतें उन तमाम यह खास तोर से पीर पंजाल जो रहे हैं जहें राज़ोरी और पुंच से जुड़े हुए जो इलाके मैं चाहूंगा कि उन बच्चों को बहर आना चाहिए उनके पेरिंट्स को उनको आगे लाना चाहिए और कोई रकावट नहीं होने चाहिए आज यह वो 1947 से पहले वाला दोर नहीं है आज बहुत एडवांस दोर है आज हमारी बच्चियां बिल्कुल बच्चों के बराबर हैं उनको भी उतना ही मैं बियालोजिकली बताता हूं कि मेंटली उतनी वो स्ट्रांग हैं मेंटली और फ पूरी फैमली को लेके चलता था नहीं आज के इस दोर में सभी को काम करना चाहिए सभी को प्लेट फार्म सिर्फ एक प्लेट फार्म की जरुटा है तो अगर कहीं भी हमारी जरूरत होगी बच्चों को हम आलवेज अवेलेबल हैं इन तमाम नوجवान बच्चों को गाइड क करने के लिए उनकी फर्दर एडमिशन के लिए कारियर कांसलिंग के लिए सेलिफ इंप्लाइमेंट के लिए या इन तमाम जो सोशल इवल हमारी सोसाइटी में आगे हैं इनके खिलाफ आवाज उठाने की अगर जरूरत हो तो हम उनके साथ साथ रहेंगी और मैं अमीद स्लोगन बहुत अच्छा है कि नॉट मी बट यू इस तरह से ये काम करेंगे सभी को लेके यूनिट वाइज देखिए इंडिविजुली कोई काम नहीं हो सकता आज अगर हम कहीं काम कर रहें तो मैं अकेला काम नहीं कर रहा हूँ बलके तमाम लोग मेरे साथ मिलके काम कर र मेंटली एक घंदगी फैल गई है उसको निकालना और ड्रग को خत्म करने के खिलाएं उसके महिम चलानी है नोजवान बच्चों को बताना है कि हमारा फ्यूचर अगर हम अपना नाम चाहते एं अपनी सुसाइटी में अपना नाम चाहते रियासत का नाम चाहते है मुलक का तो हम तममान नोजवान बच्चे और बच्ची को आगए आना चाहिए और मिल कि इस देश की एक बहुत बड़ आ देश है इस देश की इस रियासत की और इस पीर पंचाल की तरقी के लिए काम करना चाहिए बहुत शुक्रिया शमीम साभ अपना कीमती समय देने के लिए ये थी डॉक्टर शमीम बांडे साभ जो यू तो प्रोफेसर के बद पर डिगरी कॉलिज पुंच में कारे रहे हैं लेकिन इसके साथ साथ समाज के लिए बहुत कारे कर रहे हैं जहां इनकी खूब सराहना हो रह रहे हैं और ये चीज इनने प्रूव कर दी कि परस्तितियां कैसे भी हो आपके साथ नहीं हो लेकिन आपको हालात का डटकर मकाबला करना चाहिए और जिसमें यह हिम्मत हो वो कभी जमाने की इन तमाम मुश्किलों से हार नहीं मानता कैमरा परसन रिशी कुमार के साथ आसि शेफ रशीद वक्त इंडिया जम्मु